Hello student, good evening, welcome to PVR study. बच्चों आज आपका चैप्टर नंबर 12 का इंट्रोडक्शन का दूसरा भाग है। आज आपका इंट्रोडक्शन खत्म हो जाएगा ये, और फिर आपका अध्याय कल से 12 शुरू हो जाएगा, जिसे हिंदी में वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल बोलते हैं। चैप्टर का नाम है ये, ठीक है, एरिया रिलेटेड टू सर्कल। तो चलिए देखते हैं, आज हम बात करेंगे मेजर सेक्टर और माइनर सेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एक प्रकार से इन्हें लिखने का तरीका क्या है। देखिए समझिए, मैं बताता हूँ इन्हें लिखने का तरीका क्या है। अ, साथ ही मेरे मेजर सेक्टर को दीर्घ भाग और माइनर सेक्टर को लघु भाग बोलते हैं, ये मैं आपको पीछे बता चुका हूँ, है ना, ये आप जानते हो। तो इसमें एक चीज आप और समझ लीजिए, अगर ये इसका सेंटर है, ये मैं आपको पिछली शायद क्लास में ऐसे बताया था कुछ, ये आपने देखा था ना, ये मैंने इसका क्या किया, एक पार्ट बना दिया, एक भाग बना दिया। तो आप देखिए ये छोटा वाला भाग है इस पूरे सर्कल का, ये बड़ा वाला ना, थोड़ा सा अंतर बहुत कम लग रहा होगा लेकिन छोटा बड़ा लग रहा है आपको। तो ये जो है बाबू बड़ा वाला, इसे बोलते हैं मेजर सेक्टर, जिसे हिंदी में दीर्घ भाग बोलते हैं, ये दीर्घ भाग, ठीक है। और इसे बोलते हैं माइनर सेक्टर, माइनर सेक्टर जिसे लघु भाग बोलते हैं। लिखने में समस्या हो तो ऐसे लघु भाग, ठीक है, समझ लीजिए। अभी चैप्टर में इनका बहुत योगदान है, काम लगेगा, याद रखिएगा, इनको बहुत अच्छे से समझ लीजिए। तो अगर हमें दीर्घ भाग या लघु भाग को दिखाना है, किसी को रिप्रेजेंट करना है, तो इन्हें पढ़ेंगे कैसे? जैसे त्रिभुज अगर होता है, कोई बना है, तो हम कहते हैं कि आ, मान लो यहाँ ए बी सी है, तो हम कहते हैं त्रिभुज ए बी सी में, सुने हो ना, ऐसे पढ़ते हैं ना इसको। तो वैसे इसको कैसे पढ़ेंगे? अब अगर हमें मेजर सेक्टर बोलना तो ये थोड़ी बोलेंगे ए बी और माइनर सेक्टर को भी ए बी, नहीं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर कहीं कोई एक पॉइंट लेते हैं, मान लो हमने इसको एफ ले लिया, ठीक है, और इसका नाम सेंटर है तो इस पे ओ लिख सकते हैं कुछ भी। अब अगर हमें मेजर सेक्टर को दिखाना है, दीर्घ चाप को अगर पढ़ना है, ठीक है, दीर्घ चाप इसे बोल सकते हो या फिर दीर्घ भाग भी बोल सकते हो, तो इसे क्या दिखाएंगे पता है? दीर्घ भाग या मेजर सेक्टर को दिखाने के लिए हम ऐसे पढ़ेंगे, कैसे? ओ ए एफ वी, ऐसे ओ ए एफ वी। फिर से सुनो कैसे पढ़ेंगे, ओ ए एफ वी, ठीक है। तो दीर्घ भाग या मेजर सेक्टर को पढ़ेंगे ओ ए एफ वी, समझ गए ना ये चीज। हाँ, अगर कहीं भी इनका यूज करना है तो आप ऐसे बोलोगे मेजर सेक्टर या दीर्घ भाग ओ ए एफ वी में, फिर जो करना है करोगे, जैसे त्रिभुज में था। क्लियर? चलिए इसी तरह से साथ ही मेरे अगर हम माइनर सेक्टर की बात करें नीचे लघु भाग वाले में, तो उसमें भी कुछ कहानी ऐसे ही रहेगी, बस आप समझ लो थोड़ा सा।
इसमें देखो ए ओ बी तो पढ़ने ही दोगे, यहाँ हमें इसको पूरा लेके चलना है, तो इसमें भी हमें कोई एक पॉइंट लेना होगा, जैसे ई ले लिया, ठीक है। अब इसे कैसे पढ़ोगे सुनो, इसे हम बोलेंगे माइनर सेक्टर यानी लघु भाग, क्या लघु भाग, ए ओ ई बी, कैसे बोलोगे, ऐसे कुछ बोलेंगे ना, ए ओ ई बी नहीं, ओ ए ई बी, एक तरफ से पढ़ोगे ना, एक तरफ से ओ ए ई बी, ऐसे ओ ए ई बी, यानी जो लघु भाग या आ, माइनर अगर सेक्टर की बात करें तो वो इसमें होगा ओ ए ई बी। समझ गए? अभी तक हमने सीखा कि दीर्घ भाग यानी मेजर सेक्टर, दोनों को एक ही नाम है, दीर्घ भाग या मेजर सेक्टर, ये हिंदी में इंग्लिश में बस इतना अंतर है। लघु भाग या माइनर सेक्टर, इनको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कैसे किसी को बताएंगे, लिखेंगे, ये सीख लिया, ठीक है, क्लियर। अब आगे देखिए, अगला इसमें जो पॉइंट है वो है length of arc of minor sector. Length of arc of minor sector यानी जो माइनर सेक्टर है, माइनर चाप जिसे बोलते हैं, आप कह सकते हो लघु चाप, इसकी जो है वो लेंथ कैसे निकालेंगे ये देखेंगे, ठीक है। तो हेडिंग डालिए आप लोग, लेंथ का मतलब लंबाई। जो लोग हिंदी मीडियम वाले हैं परेशान हैं, वो ऐसे भी लिख सकते हैं कि लघु चाप की लंबाई बराबर, लघु चाप की लंबाई बराबर, लिखिए लघु चाप की लंबाई बराबर। तो लघु चाप कौन सा है, ओ ए ई बी ना, इसी की लंबाई निकालना है। इस पर अभी पिछले वाले इंट्रोडक्शन में बताया था कि इस पर एंगल क्या बन रहा है, थीटा, कितना बना थीटा, तो टोटल तो 360 होगा ना, तो जो ऊपर वाला एंगल बनेगा बाबू, ये जो बनेगा आपका 360 माइनस थीटा बनेगा, जानते हो ना ऊपर अगर ये थीटा होगा 360 माइनस थीटा होगा, तो अगर हमें इसकी लेंथ निकालनी है तो क्या करेंगे, थीटा अपान 360, ये 360 वो है जो टोटल पार्ट का हिस्सा है, इंटू इसकी परिधि जो होती है टोटल उससे मल्टीपल कर देते हैं टू पाई आर, समझ गए ना। ये है लघु चाप की लंबाई, क्या है, लघु चाप की लंबाई, जिसे इंग्लिश वाले लिख लेंगे length of arc of minor sector, length of arc, arc A R C, arc मतलब चाप, length of arc of minor sector. Okay, ये डन हो गया। वृत्त की परिधि टू पाई आर है, जिसे इंग्लिश में सर्कमफ्रेंस बोलते हैं। इसी तरह लिखोगे दीर्घ चाप, दीर्घ चाप की लंबाई, इंग्लिश वाले लिख लेंगे length of arc of major sector, इसी को इंग्लिश में लिख लो length of arc of major sector. क्या लिखोगे बेटा बाबू? इसके लिए एंगल थीटा नहीं है, 360 माइनस थीटा है, याद रखना, ठीक है। छोटे वाले के लिए थीटा था कोण, बड़े वाले भाग के लिए 360 माइनस थीटा था। हम्म, 360 से भाग करोगे क्योंकि टोटल 360 है, और इंटू टू पाई आर कर दो जो परिधि है, बस हो गया। समझ में आया? ये छोटे छोटे चीजें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फार्मूले अभी आगे लगेंगे, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो PVR study इलाहाबाद चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल्कुल फ्री देखते रहें। अगर PVR study ऐप में देख रहे हैं तो आप बड़े भाग्यशाली हैं क्योंकि आपको पूरा फुल पैकेज मिला होगा और अलग से सपोर्ट भी मिला होगा। ईमानदारी से पढ़ें, पूरे 100% मार्क्स हासिल करें। आगे बढ़ें, चलिए अब इसमें कुछ और चीज़ें देखेंगे। आ, जैसे आप टाइटल डालिए area of segment, area of segment यानी जो इनके भाग हैं दो प्रकार के, उनके क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। जैसे ये आप माइनर मेजर काफी देर से सुन रहे हो तो हेडिंग लिखिए। देखिए इनका एरिया निकालने के लिए कैसे करेंगे, ध्यान दीजिए, थोड़ा समझने की कोशिश करिए बच्चों। एरिया ऑफ सेगमेंट, इसको हिंदी में भी लिख रहा हूँ, एरिया ऑफ सेगमेंट लो आप लोग हिंदी में लिख सकते हो कि इनके भागों के क्षेत्रफल। हम्म, नीचे लिखोगे लघु चाप का क्षेत्रफल, लघु चाप का क्षेत्रफल हिंदी में, इंग्लिश में लिखोगे एरिया ऑफ माइनर सेक्टर। देखिए समझिए, अभी आपने देखा ये कुछ ऐसे बना था, ऐसे ही कुछ बना था ना। हम्म, अब यहाँ पर एक ओ पॉइंट था, ये आपका माइनर सेक्टर है या माइनर आर्क है, ये आपका मेजर है आर्क ना। तो साथ ही मेरे अगर इसका एरिया निकालना या इसका एरिया निकालना है तो हम एक काम कर सकते हैं, वो क्या, इसको एक ऐसे खींच के एक ट्रायंगल बना सकते हैं बीच में। अब समझो एरिया ऑफ माइनर सेक्टर या माइनर सेगमेंट, अगर हमें ओ ए ई बी का एरिया निकालना है तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पहले इसका एंगल लिखेंगे, इसका एंगल कितना थीटा अभी आपने देखा था, और अगर ये थीटा है तो टोटल 360 होता है, तो जो बच रहा है वो 360 माइनस थीटा होगा, ये आपको भी पता है, मालूम है। तो ये हो जाएगा बेटा आपका थीटा अपान टोटल जितना एंगल होता है 360 इंटू क्या लिखोगे, पाई आर स्क्वायर ना, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर ना, ये आप अच्छे से जान रहे हो, टोटल सबका, ठीक है। लेकिन समझिए इसमें से हम ओ ए बी का क्षेत्रफल निकाल देंगे, ओ ए बी घटा देंगे, समझो टोटल में से क्या करेंगे, यानी इसका जो क्षेत्रफल है इसमें से जब ओ ए बी इतना घटा देंगे तो जो बचेगा वो इतना बचेगा, ठीक है। माइनस आप लिख लो ओ ए बी का एरिया या फिर एरिया ऑफ एरिया ऑफ त्रिभुज ओ ए बी, ठीक है, लिख लो ओ ए बी, ओके, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। इसी तरह नीचे लिखो एरिया ऑफ मेजर सेक्टर यानी दीर्घ चाप का क्षेत्रफल, नीचे लिखिए एरिया ऑफ मेजर सेक्टर लिख लीजिए। इसमें भी बिल्कुल सेम वैसे हो जाएगा, इंग्लिश वाले लिख लेंगे दीर्घ चाप का क्षेत्रफल। देखो बाबू समझो, यहाँ पर थीटा लिखोगे क्या? नहीं, क्योंकि यहाँ एंगल थीटा था, यहाँ थ्री बड़े वाले के लिए 360 माइनस थीटा है, तो ये 360 माइनस थीटा अपान टोटल कितना 360, क्लियर। अब क्या इसका क्षेत्रफल यानी पाई आर स्क्वायर और माइनस घटाओगे कौन सा, कौन सा सब्ट्रैक्ट करोगे इसके लिए? हम्म, इसमें कुछ आपको अलग समझना पड़ेगा, इसमें ये सब करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें बड़े वाले एरिया का क्षेत्रफल निकालना है, तो इसके लिए हम इसको ये भी कर सकते हैं। जो वृत्त है ना, टोटल वृत्त का जितना एरिया होता है आप उसे लिख लो, टोटल एरिया यानी पाई आर स्क्वायर माइनस इसमें से घटा दो कौन सा, सेगमेंट ए ई बी, ठीक है, समझ रहे हो, सेगमेंट ए ई बी, बस हो गया, ये हो गया इसका ए ई बी, मतलब टोटल में से ये इतना घटा दिया जो उसका था भाग, बस निकल गया। तो ये आपके कुछ पॉइंट थे। इसके अलावा एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, इसका भी काम लगेगा, ये भी लिख लीजिए। हम्म, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है जानते हो? ये तो भाई सिंपल सी बात है, सबको पता होगा। एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, नीचे लिखिए फटाफट, नीचे लिखिए, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, आ, बना देता हूँ फिगर एक, लिख लीजिए इसको, फिगर अलग तरीके से बना लीजिए रिप्रेजेंट करने के लिए। देखिए ये सब बहुत छोटी चीजें हैं लेकिन आपको आनी चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा रिपीट कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो बाबू ये क्या हो जाएगा, अंडर रूट थ्री अपान फोर और ए का स्क्वायर यानी भुजा स्क्वायर ये होता है, आप जानते हो। नीचे लिख लो एरिया ऑफ राइट ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ राइट ट्रायंगल, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये राइट ट्रायंगल का area one upon two into B into H होता है, ये आप सभी जानते हो बहुत पहले से, इसमें कोई दिक्कत नहीं। हाँ, यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट समझने वाला ये है, दिख रहा ना आपको, ये एक जीवा है यानी कॉर्ड है ना, और ओसी क्या है, इस पे एक लंब है, परपेंडिकुलर लाइन है जो सेंटर से आ रही है। तो याद रखिएगा, अगर किसी भी वृत्त में केंद्र से जीवा पर कोई लंब डाला जा रहा है तो वो उस जीवा को दो बराबर बराबर पार्ट में डिवाइड करता है। हम्म, किसी भी वृत्त में अगर केंद्र से जीवा पर कोई लंब डाला जा रहा है तो वो लंब उस जीवा को दो बराबर बराबर हिस्सों में बांटता है। जैसे अगर एग्जांपल के लिए हम मान लें कि ये लाइन पूरी बड़की वाली जो है ना भैया, अगर ये पूरा का पूरा आपका चार सेंटीमीटर था तो दो ये हो जाएगा, दो ये हो जाएगा, ठीक है। ये समझने वाली बात है। इसी के साथ इंट्रोडक्शन पार्ट खत्म होता है और आपका एक्सरसाइज 1.1 हम आपको करवाएंगे। बस थोड़ी ही देर में, कहीं नहीं जाना है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, सेशन को लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना है और किताब लेके आ जाओ। फिर आप एक्सरसाइज 12.1 के लिए अब आप तैयार हो चुके हो, एकदम फ्रेश हो चुके हो 12.1 के लिए। जल्दी से रेडी हो जाओ फटाफट भाई, पहला क्वेश्चन दिखा दो जल्दी से। चलो सभी तैयार हो, एक बार बोलो यस। बस थोड़ी देर में, थोड़ी देर में अगले पे आते हैं। चलिए।